हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Radhe फ़ार्मिंग के इस वीडियो में। और आज हम बात करने वाले हैं, दरअसल ये मेरे एक सब्सक्राइबर ने पूछा था, उन्होंने कहा था कि आ, हमें मसरुम में पानी कब तक और कितना स्प्रे करना चाहिए। तो आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। और हाँ, मैच्योर कब हो जाता है, हमें पहचान कैसे होगी कि मैच्योर हमारा मसरुम तोड़ने लायक कब, कितने दिन तक हो जाता है और मैच्योर हो गया है, इस बात का हमें पता कैसे चले। तो हम चलिए देख लेते हैं कि कौन से मसरुम पे पानी स्प्रे करें और कितना स्प्रे करें, कौन सा मसरुम मैच्योर हो चुका है या फिर कौन सा नहीं हुआ है, ज़्यादा पानी स्प्रे करने से क्या होता है या फिर हम पानी कम स्प्रे करें तो क्या होता है, ये तमाम सारी चीज़ें। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि कौन से मसरुम पे पानी स्प्रे करना है और कौन से वाले पे नहीं। तो हमारे ये पिनहेड जो कि अभी अभी निकला है, ये हो गया और ये हो गया, लगायत ये हो गया और इधर हो गया। तो ये सारी मसरुम जो है अलग-अलग दिन की, अलग-अलग उम्र की है। ये इसको निकले हुए दो दिन हुआ होगा और ये महज तीन या फिर चार दिन का, और ये कुछ पाँच दिन का हुआ होगा। तो हमें मसरुम पे पानी स्प्रे कब तक करना है? जब से ये निकले, यानी कि इतना छोटा होने से लेकर इतना बड़ा, और इसके बाद भी मसरुम इतना बड़ा होने तक हम इस पे पानी स्प्रे करते रहेंगे। और अभी बहुत बारीक सा, ताकि इस पे सिर्फ फॉग पड़े इसके पत्ते पे। तो हमें ये कैसे पहचान होगा कि कब तक इस पे पानी स्प्रे करें? तो जब इसके पत्ते एकदम सीधे हो जाएं, यानी कि एकदम सीधे हो जाएं, तब तक हमें पानी स्प्रे करना है। और इसको ये मसरुम एक दिन बाद हमें तोड़ने लायक हो जाएगा, मैच्योर हो जाएगा एक दिन बाद। और इस बात का हम आइडेंटिफाई कैसे करें, पहचान कैसे करें, तो आपके जो मैच्योर मसरुम होते हैं उनके पत्ते ये पूरी तरीके से ऊपर आ जाते हैं। जैसे कि मैं अभी आपको एक मैच्योर मसरुम दिखा दे रहा हूँ। आप अगर इस मसरुम को देख पा रहे होंगे तो इसका पत्ता जो है ऊपर की तरफ मुड़ने लगा है। ये पत्ता पूरा ऊपर की तरफ मुड़ चुका है। हालांकि ये मसरुम छोटा ही है, इसने ज़्यादा ग्रोथ नहीं किया, विकास नहीं किया, फिर भी ये मैच्योर हो गया है। इसका पत्ता ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ मुड़ने लगा है। और जो कि ये मसरुम अभी सीधा है, अभी नीचे है। जो शुरू में होता है ये नीचे से होता है और मैच्योर होते जाता है, होते जाता है तो ऐसा ऊपर चला आता है, जैसे आप ये मसरुम देख रहे हैं। और ये ऐसे ऊपर की तरफ मुड़ जाता है। तो ये जब पूरे तरीके से ऐसे ऊपर की तरफ मुड़ जाए तो हमें समझ लेना चाहिए कि ये मसरुम तोड़ने लायक मैच्योर हो चुका है। और हमें इसको इस स्टेज पे, इस स्टेज तक हमें पानी देना है, पानी स्प्रे करना है, जब तक ये मसरुम मतलब सीधा रहे। अब ये सीधा हो गया है, अब ये कल के बाद ऊपर की तरफ ऐसे सिकुड़ेगा, तो हमें आज से ही इस पे पानी का स्प्रे देना बंद करना होगा। क्यों? क्योंकि अब हम इस पे पानी स्प्रे करेंगे तो ये पानी ऑब्जर्व करेगा और पानी ऑब्जर्व करेगा तो ये इसी पत्ते में रह जाएगा, पत्ते का वज़न बढ़ेगा और पानी इसके तने जड़ तक नहीं जाएगा, जो कि मसरुम की क्वालिटी ख़राब करती है, वेट बढ़ जाती है और मसरुम देखने में थोड़ा चिपचिपा दिखेगा। और इन सभी कारणों से जब ऐसे लगभग मसरुम सीधे पत्ते, मसरुम के पत्ते सीधे हो जाएं तो समझ लीजिए अब इस पे पानी स्प्रे नहीं करना है। जब तक ऐसे नीचे रहता है आ, तब तक हमें पानी स्प्रे करना है। और जब सीधा हो गया, इसका मतलब ये समझ लीजिए उसके एक दो दिन बाद ये तोड़ने लायक होने वाला है और तभी से हमें पानी स्प्रे करना इस पर बंद करना होगा। और अगर हम इस पे पानी स्प्रे नहीं करते हैं तो क्या होगा, तो आप रिज़ल्ट देख सकते हो कि जिन मसरुम पे पानी नहीं पड़ा है, स्प्रे नहीं पड़ा है, वो मसरुम ऐसे सूख जा रहे हैं और जिन पे पड़ा है वो मसरुम ग्रोथ किए हुए हैं। तो ये होता है पानी स्प्रे या फिर कम पानी स्प्रे ना करना और या फिर पानी कम स्प्रे करना। और अगर पानी आप ज़्यादा स्प्रे कर दे रहे हैं तो वही होगा, क्वालिटी ख़राब हो जाएगा। हमें तोड़ने के बाद एक दिन में ही उसको बेचा जाना एकदम ज़रूरी हो जाता है। अगर रुक गया एक दिन में तो समझ लीजिए अगले दिन तक वो ख़राब हो जाएगा, एकदम इधर से पानी टपकने लगेगा, क्वालिटी ख़राब हो जाता है, मार्केट में रेट नहीं मिलता और मसरुम देखने में भी फ्रेश नहीं, थोड़ा येलो टाइप का दिखने लगता है। तो आपको शायद इस बात से क्लियर हो गया होगा कि हमें पिन हेड निकलने से और इसके पत्ते सीधे होने तक ही हमें इस पर पानी स्प्रे करना है, लगभग पाँच से छः दिनों तक, यानी कि पिन हेड निकलने से पाँच से छः दिनों तक, या फिर हो सकता है ग्रोथ स्लो हो तो सात दिनों तक, लेकिन ये सात दिन में एकदम मसरुम तोड़ने लायक हो जाता है। तो यही सब बातें थी आज की वीडियो के लिए। और अगर आपको फिर भी कुछ सवाल रह गया हो तो आप बेझिझक कमेंट कर देना और वीडियो को लाइक करके मुझे सपोर्ट करना, और अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।